लोकतंत्र को कुचलना चाहती है भाजपा।
Necessarily good for tomorrow. जो हम कल कर रहे थे वही भविष्य में भी करते रहें तो हम सुरक्षित रहेंगे, ये संभव नहीं है। यदि हमें कल की तैयारी करनी है तो हमें परिवर्तित होना पड़ेगा। आवश्यक इसलिए था कि ये सारी का सारा जो एनवायरनमेंट है, भारत, भारत के चारों तरफ सारे संसार के अंदर में वो बदल रहा है। दूसरा, इसको एक परिप्रेक्ष्य में देखने की ज़रूरत है। There is a need to look at it in a perspective. ये अग्निपथ अपने में कोई योजना नहीं है, या अग्निपथ अपने में कोई स्टैंड अलोन साइलो नहीं है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब सत्ता में आए 2014 में, तो उनकी सबसे बड़ी प्राथमिकता, one of his prime priority was how to make India secure and strong, and that required many avenues, that required many steps, multitude of them. Broadly speaking, they come under the four heads. It requires equipment, it requires change in systems and structures, it requires change in technology, it requires change in manpower, policies, and they have got to be futuristic. कल और भविष्य की तरफ देखते हुए हमारे को इन चारों क्षेत्रों में अपनी प्रगति करनी है। आपने देखा होगा, अगर आप पिछले आठ सालों के अंदर में देखें तो स्ट्रक्चरल एंड सिस्टमेटिक चेंजेस बहुत सारे हुए हैं। मान लिया जाए कि सीडीएस का वो था, पिछले बाईस पच्चीस साल से पड़ा हुआ था, ये डिमांड थी, ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की रिकमेंडेशन थी, लेकिन राजनीतिक इच्छा शक्ति न होने के कारण ये इंप्लीमेंट नहीं हुई। हमारे यहाँ साइबर थ्रेट्स पैदा होने शुरू हो गए थे। डिफेंस साइबर एजेंसी का निर्माण एक स्ट्रक्चरल एंड सिस्टमिक चेंज था। डिफेंस स्पेस एजेंसी का, आज से पाँच साल दस साल पुराने सैनिक इसकी कल्पना भी नहीं कर सकते थे कि आज हमारी डिफेंस एजेंसीज के अपनी स्पेस की एक इंडिपेंडेंट एजेंसी है, एक इंडिपेंडेंट वो है। इसी प्रकार से बहुत सारे जो सिस्टम्स एंड स्ट्रक्चर्स भी चेंज किए गए। दूसरा जो क्षेत्र था जो है इक्विपमेंट का, आज हम, आपने देखा होगा सरकार ने अपनी सेना के लिए कितने नए तरह के वेपन्स, हमारे पास में जो असॉल्ट राइफल थी जिस पर हम डिपेंड कर रहे थे सेवन पॉइंट सिक्स टू, वो शायद इतनी कारगर नहीं थी। अब उसको रिप्लेस किया जा रहा है भारत में बनी हुई ए के टू जीरो थ्री के साथ में। ये एक बहुत ही कामगर और दुनिया की one of the best assault rifles होगी। इसी प्रकार से अगर हम देखें, चाहे वो पनडुब्बियों के क्षेत्र में है, चाहे वो personal equipment of the soldier है, चाहे वो एयरक्राफ्ट्स हैं, हमने लाइट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट का और अब ये फिफ्थ जनरेशन एयरक्राफ्ट एमका का हम निर्माण कर रहे हैं। तो इक्विपमेंट के क्षेत्र में एक बहुत प्रगति की जा रही है। और एक है टेक्नोलॉजी का फील्ड, जो सबसे ज़्यादा कॉम्पिटिटिव फील्ड है। इसमें पैसा भी बहुत लगता है और बहुत कुशल वैज्ञानिकों की आवश्यकता होती है। We need the top scientist who are globally competitive and others. देखिए, इस सरकार के टाइम के ऊपर में अंतरिक्ष के अंदर में जो, जो नए, जो बड़े और नए संकट आए, सारे का सारा वारफेयर जो है वो सैटेलाइट कंट्रोल होगा। आपका जो हवाई जहाज चलेगा या आपके जो रडार्स काम करेंगे वो सब satellite communication and satellite control होंगे।
पर सर ये अग्निवीर जो हैं उनकी ट्रेनिंग सिर्फ एक या तीन महीने की होगी। मतलब आर्मी चीफ ने कहा है that by December recruitment हो जाएगी और मार्च तक डिप्लॉयमेंट हो जाएगी। ये कहाँ से आप उनको ट्रेनिंग दे सकते हैं रेडार या सबमरीन के लिए? How to how to run it, how to how will you train them इतनी जल्दी?
हाँ, मैं आपको इस पॉइंट पर आता हूँ, ये बहुत अच्छा पॉइंट है, मैं आपको अभी बताता हूँ। But I just tell you, and before that let me tell you that is in the field of technology we have done a great this thing.
ji.
We have got light combat aircraft, we have got AMCA, we have got submarines that we have made, we have even the nuclear submarines that we have launched, and we also became a space power. We have hit at the satellites. And the fourth, uh, pedestal of it is the manpower reorganization. Now, in the manpower reorganization, the point that you have raised was that is we must have a young, agile, fit, well-trained army.
Okay.
It is a, it is a contradiction, it's a paradox कि भारत की, भारत का वो देश जिसकी सबसे यंग पॉपुलेशन है उसकी एक ओल्डेस्ट आर्मी है, जहां पर 2030 के अंदर में 50% लोग 25 साल से, अ, कम उम्र के होंगे, उसी देश के अंदर में जो सेना की एवरेज एज है वो दुनिया के, अ, सबसे अधिक एजेड आर्मीज में से है। तो हमें इस, उसको ठीक करना था। अब आपने प्रश्न किया कि यदि हमारे को अग्निवीर बनाते हैं या हम अग्निपथ के रास्ते पर चलते हैं तो किस प्रकार से हम उनकी ट्रेनिंग और उनको इक्विप कर पाएंगे इन नई चुनौतियों का, to meet the new challenges and the threats, will they be competent enough? Now let me tell you one thing. First point you must understand, Agniveer will never constitute the whole army. Agniveer केवल पहले 4 साल में रिक्रूटेड जवान होंगे, बाकी लोग जो होंगे जिनका कि प्रोपोर्शन एक बहुत बड़ा होगा वो अनुभवी होंगे, they will be experienced, they will be trained and other, and these Agniveer, those who become the regulars eventually will go through more intensive training, will acquire the experience, will become more battle, uh, worthy and more experienced over the period of time. So Indian Army at any point of time will have a large number of people who, though recruited as Agniveer, but had been specially selected for their suitability, for their fitness, for their agility, for their, uh, motivation and for their aptitude for the job, and also did not have that sort of the personal problems by which they would like to leave the army and settle for something which is more stable and a personal life. So these persons will be well trained. So It is not only that the Indian Army will be having only this component. Yes, Indian Army will constitute at the level of the Jawans and the ORs who have been recruited through the process of Agniveer, specially selected, whose work, whose performance has been monitored and digitally monitored through various, uh, uh, complex processes over a long period of time. Selection is one part. Even when you select people who are physically fit and others, it's a very small this thing. But when we observe them over a longer period of time, we are able to see that what sort of, uh, material do we have which will make the ideal soldier for the future. Imagine the army of 15 years hence, in which the, all those who have been recruited have come through the special 4 years probation period and then gone and joined the army. See their technical skills, see their motivation, their physical fitness and others. They will all be the people who will probably the cream, the cream of the Indian Army.
Right. So my first question will be, I will go later into those who are not being amalgamated, but first about those who are going to be amalgamated into the service. There's already a system of your regiments and corps. How, will it not demotivate somebody who has gone through the NDA, who's gone through the rigorous training process earlier, and then they'll see them as Johnny come latelys, abhi aaye hain, abhi fauj mein ghus gaye hain, and they're already, uh, getting the benefits that we were getting, but we had to put, put in so much more hard work. So will it cause a disruption, and will they be, will they be seen as lesser, uh, soldiers?
देखिए, सेना में जाने वाला हर रिक्रूट फ्रेश होता है, चाहे वो रेगुलर में जाए, चाहे वो अग्निवीर की तरह जाए, चाहे आज से 15 साल पहले जाता था, उसकी भी पहले 1 महीने की सर्विस होती है, फिर 6 महीने की होती है, फिर 1 साल की होती है। वो शुरू नहीं होता है 15 साल की या 12 साल की सर्विस के साथ में। एक बात, जहाँ तक रेजिमेंट्स का सवाल है, इसमें दो बातें समझनी चाहिए। ये जो रेजिमेंट्स का कंसेप्ट है, इसको कोई टिंकर नहीं कर रहा है। अगर रेजिमेंट्स हैं तो आर्टिलरी की रेजिमेंट्स रहेंगी, आर्मर्ड कोर की रेजिमेंट्स रहेंगी, इलेक्ट्रिकल मैकेनिकल इंजीनियर्स हैं या इंजीनियर्स हैं या बाकी सारे हैं। ये जो रेजिमेंटल कभी-कभी इन्फेंट्री की कुछ यूनिट्स के अंदर में बारे में लोगों को भ्रम है। पहली बात तो अब कोई कास्ट बेस्ड रेजिमेंट्स बहुत कम बची हैं, सिर्फ 2 या 3 हैं जो कि अभी भी प्योर उसी एरिया के क्षेत्र को करते हैं। और ये एक कॉलोनियल लेगेसी है। अंग्रेज ये चाहते थे कि कोई भी चीज़ पैन इंडिया ना हो, और वो ये चाहते थे कि उनको किसी न किसी वर्ग में बांटा जाए और उस वर्ग या क्षेत्र के प्रतिनिधि के रूप में जाए, उनका कोई नेशनल पर्सपेक्टिव नहीं हो, क्योंकि इससे उनके अपने कॉलोनियल एम्पायर को एक खतरा था। देखिए, मैं आपको बताता हूँ, इसी Indian नेशनल, इसी Indian आर्मी को फर्स्ट टाइम ये नेशनल आर्मी के रूप में कब आई?
आज़ाद हिंद फौज की तरीके से, when it became the Indian National Army, क्या था उसका? साठ हज़ार की फौज थी, कोई रेजिमेंट थी इनकी? थी रेजिमेंट, इनकी रेजिमेंट थी रानी झांसी रेजिमेंट, इनकी रेजिमेंट थी Mahatma Gandhi regiment,
Not an Ahir or a Rajput or a Sikh.
हाँ, और ये नहीं थी।
हाँ.
और कितना सैक्रिफाइस किया इन्होंने, साठ हज़ार में से चालीस हज़ार मारे गए, इतना एट्रिशन हुआ था। दुनिया के अंदर में किसी लड़ाई के अंदर में इतने एट्रिशन एंड कैजुअलिटीज नहीं हुई हैं जितनी Indian नेशनल आर्मी ने इम्फाल और कोहिमा के और सिंगापुर के बैटल्स के अंदर में गंवाए हैं। वो किसके लिए लड़ रहे थे? उनमें रेजिमेंटल प्राइड नहीं था क्या? उनके लिए वो नहीं था, वो भारत के लिए लड़ रहे थे। They were the soldiers of India, they called themselves the Indian National Army.
But so do the regiments here right now.
That's right. So they will continue.
Okay.
That's what I'm telling you. They will have the nomenclature. There will be the regiment of this thing. That's a, who has, I do not know how this concept has come that anybody is tinkering with the regimental pride or the regimental ethos. उसका अपना ट्रेडिशन होगा। अगर कोई एक बटालियन है, उसकी अपना एक वेलर है, उसकी अपनी एक हिस्ट्री है, तो वो हमेशा बर-, बरकरार रहेगा और उसमें बढ़ोतरी होती जाएगी। मैं अब इसका ऑल हुआ ये है कि हमने ये कहा कि एक ऑल इंडिया कॉम्प्लेक्शन होगा Indian आर्मी का। इसको लोगों ने कहा कि रेजिमेंटल सिस्टम खत्म हो गया। रेजिमेंटल सिस्टम खत्म नहीं हुआ। इन्फेंट्री इन्फेंट्री रहेगी, आर्टिलरी आर्टिलरी रहेगी, आर्मर्ड कोर आर्मर्ड कोर रहेगा, सिग्नल सिग्नल्स रहेंगे। इन्फेंट्री के अंदर में भी ग्रेनेडियर्स हैं, इनके अंदर में गार्ड्स हैं, रेजिमेंट ऑफ गार्ड्स है। रेजिमेंट ऑफ गार्ड्स में किसका जाति के लोग हैं, कितना स्प्लेंडेड वो है उनका। ग्रेनेडियर्स है, उसमें किस जाति के, धर्म के, क्षेत्र के लोग हैं। हमारे जो परमवीर चक्र जो है जब उनको मिला तो ये ग्रेनेडियर्स ने जितने ऑनर्स एंड बैटल ऑनर्स उन्होंने लिए हैं, तो ये सिर्फ हम ये चाहते हैं कि भारत के हर नागरिक, हर यूथ, हर युवा, every youth of this country who has got a desire and a motivation and feels a sense of commitment to defend the country, he gets an opportunity. His youth, his energy, his talent is plowed towards making this country strong and impregnably defendable.
What happens after those 4 years are over and they don't find space in the, uh, in the services and they don't find space in the paramilitary? Because the reason I'm asking is कुछ loose comments आए हैं कि वो plumber, electrician बन सकते हैं, security guard बन सकते हैं, तो future को लेके थोड़ा बहुत, uh, apprehension कर लीजिए या डर है लोगों में कि how will they come, how will they be better off after the 4 years? Will they have a skill set which is market friendly, which they can get jobs?
I think this is one of the biggest misunderstanding that has been created either deliberately or by lack of full knowledge and understanding of this thing. We are talking about a young man Who is 22 or 23 years old, has done 4 years of service and now is in the market. Compare him with any other 21, 22 years old man who has not become Agniveer. This man, this person has got, he has become disciplined. He has got the uh, capability to work in a team. He has learned skills. He has got, developed the confidence, and he is trainable. His mind and his vision, he has got an all India perspective. So he is much more equipped to face the society on top of it. He has been given a qualification that will be plus 2. That makes him comparable with uh, any other persons in his age group to which uh, the others are joining. So there is no avenue that has been debarred or closed for him. इसके लिए वो सारे रास्ते खुले हैं। उसके बाद उसके पास में 11 लाख रुपए के लगभग पैसा भी है, जिससे वो कोई नया कोर्स कर सकता है, आगे की पढ़ाई कर सकता है, यूनिवर्सिटी में जाना चाहे तो यूनिवर्सिटी की पढ़ाई कर सकता है। उनमें से कोई अगर टेक्निकल स्किल्स ज्वाइन करना चाहे तो पॉलिटेक्निक्स और उसको ज्वाइन कर सकता है। आजकल एवरेज एज सेटलमेंट की अपने करियर में 24-25 साल 26 साल होती है। देखिए, आज हम उस ज़माने में हमारे एज स्पैन के साथ में वन लाइफ टू कैरियर्स की बात करते हैं, अब तो लोग वन लाइफ थ्री कैरियर्स की बात करते हैं। कंपेयर करें, यही आदमी अगर 15 साल के बाद जाता तो 32, 33, 34 साल का होता। इस वक्त में अब उसको कोई ना ट्रेनेबल है, उसकी एज जितनी भी नहीं है कि वो घर में बैठ जाए, क्योंकि अभी उसकी शादी हुई है, 3-4 साल हुए हैं, अभी उसके पास कोई छोटा बच्चा है जिसको पढ़ाना भी है, कोई लड़की होगी तो वही 15-20 साल के बाद शादी के लायक होगी, उसके पास में जिम्मेदारियां ही जिम्मेदारियां हैं। पहले का ज़माना फ़र्क था। किस ये जो सोल्जर था वो गांव से आता था और गांव वापस चला जाता था। गांव में रहने के लिए उसके पास थोड़ी ज़मीन होती थी और पेंशन पर गुजारा हो जाता था। आज पेंशन पर उसका गुजारा नहीं हो सकता, तो उसको सेकेंड कैरियर की आवश्यकता होती है। 34 साल के बाद में इसका 40 साल का जीवन अभी और बचा हुआ है। इस 40 साल के जीवन में ना उसको हम नई ट्रेनिंग दे सकते हैं, ना उसको कहीं पर अगर अब्जॉर्ब करें तो वो एक नए कैरियर की नई शुरुआत, नई जोश के साथ में उसको आगे बढ़ा सकता है। तो इसलिए इसको ये रखा गया है कि अगर वो 4 साल के बाद में आते हैं तो उनकी ट्रेनिंग, उनका डिसिप्लिन, उनका बैकग्राउंड, उनका आर्मी का कैरियर उनको समाज में एक ऊंचा स्तर देता है। उसके बाद उनके पास में एजुकेशन भी है और ये टॉप ऑफ it है कि सरकार ने कहा कि 10% सी पी एम एफ में होंगे, डिफेंस फोर्सेस के अंदर में जो डिफेंस मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंदर में कोस्ट गार्ड है, बाकी चीज़ें हैं जो कि उनके उसमें अंदर में आती हैं, डिफेंस सर्विस कोर है और जो उसके अंदर में और काफ़ी मिनिस्ट्री का है। अब देखिए, ये 10% अग्निवीर का नहीं है, ये 10% उनके यहाँ भर्ती होने वाले लोगों की हैं। तो अगर फर्ज कर लीजिए कि सी पी एम एफ की भर्ती 40,000 या 50,000 की है तो उसमें 5,000 जाएंगे।
ओके।
या दस प्रतिशत अगर जो आ, उनके तीन हज़ार या चार हज़ार लोग या पाँच हज़ार लोग जो है वो उनके जो उसका दस प्रतिशत नहीं होगा, ये इन नहीं। अब भारत आगे बढ़ रहा है, भारत की प्रगति हो रही है। पहला आदमी अग्निवीर जब रिटायर होगा तो आज से पाँच साल के बाद में होगा। उस वक्त भारत की इकोनॉमी पाँच ट्रिलियन की इकोनॉमी होगी। प्राइवेट सेक्टर एक नई गति और नई दिशा के साथ में आगे बढ़ेगा। डिफेंस इंडस्ट्रीज जिस तरह से बढ़ रही हैं, बहुत सारे ऐसे काम होंगे। डिफेंस पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स के अंदर में जिस प्रकार से विस्तार हो रहा है, कंट्री के अंदर में मैन्युफैक्चरिंग बढ़ रहा है, उनको लोगों को ये लोग चाहिए जो डिसिप्लिन्ड हों, ट्रेनेबल हों, और जिनके साथ जिनको जिनके पास में उम्र हो। इनका सबसे बड़ा एसेट है इनकी उम्र, कि ये अभी भी यंग है। इस साल इस उम्र में कई लोग अभी भी अगर हम जाए पॉलिटेक्निक के अंदर में लोग भर्ती होने के लिए जाते हैं तो उनमें से कई लोग बाईस, बाईस, इक्कीस, बाईस, तेईस साल के होते हैं, दो साल तीन साल का कोर्स करते हैं, उसके बाद वो अपने लिए एक मैन्युफैक्चरिंग जाए, कोई कंप्यूटर का कोर्स करते हैं, दो साल का कंप्यूटर का कोर्स करें, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के फील्ड में इतने वो हैं।
लॉरेंस बिश्नोई गैंग को।